महाराष्ट्र के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह को लेकर के और 100 करोड़ रुपए के वसूली कांड को लेकर के बहुत बड़ी अपडेट और बहुत बड़ी खबर आ चुकी है। सीबीआई ने 100 करोड़ रुपए को लेकर के जो परमबीर सिंह ने सनसनीखेज खुलासे किए हैं अभी, वो अपने आप में दिल दहलाने वाली बात है। और इस आरोप के बाद तो और महाविकास आघाड़ी सरकार मुंह औंधे गिरने वाली है, क्योंकि परमबीर सिंह ने अब तोते की तरह मुंह खोलना शुरू कर दिया है। अब इस पे सीबीआई ने चार्जशीट भी दायर शुरू कर दिया है। अब क्या-क्या सनसनीखेज खुलासे किए हैं सचिन वझे को लेकर के, ये सुन करके आप भी दंग रह जाएंगे। जो परमबीर सिंह सीबीआई के सामने बहुत बड़ा बयान दे चुका है। अब आपको बता दें कि उन्होंने साफ तौर पे परमबीर सिंह ने यह कहा कि सचिन वझे की बहाली को लेकर के हमने उद्धव ठाकरे, शरद पवार, अजित पवार, ये तमाम लोगों ने हम पे दबाव डाला और ये बहुत बड़ा बयान दिया है परमबीर सिंह ने। इसका मतलब ये होता है कि सचिन वझे को लेकर के आखिर क्यों महाविकास आघाड़ी सरकार, उद्धव ठाकरे सरकार, शरद पवार, अजित पवार और यहां तक कि आदित्य ठाकरे पर्यटन मंत्री, इन तमाम लोगों को पता था कि सचिन वझे के ऊपर जिस तरीके से आरोप है, करप्टेड पुलिस है, फिर भी इनको बहाली के लिए दबाव डाला गया परमबीर सिंह को। तो ये बहुत बड़ा बयान दे दिया है परमबीर सिंह ने। अब दूसरा ये बयान दिया है, सनसनीखेज खुलासा किया है परमबीर सिंह ने कि महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के ऊपर जो 100 करोड़ रुपए का वसूली का कांड है, ये तमाम जो आरोप इनके ऊपर लगे हुए हैं, ये तमाम आरोपों की जो जानकारी है वो महाविकास आघाड़ी सरकार, उद्धव ठाकरे सरकार, शरद पवार और अजित पवार, जयंत पाटिल, इन तमाम लोगों को जानकारी थी कि अनिल देशमुख जो हैं वो 100 करोड़ रुपए की धांधली कर रहे हैं हर महीने। लेकिन सवाल यहां पे यह उठता है कि जब परमबीर सिंह ने अपने बयान में यह बात कही तो उद्धव ठाकरे सरकार, महाविकास आघाड़ी सरकार को जब पता था कि अनिल देशमुख जो हैं वो इतनी बड़ी धांधली घोटालेबाजी कर रहे हैं, तो फिर भी ये सरकार क्यों चुपचाप शांत थी? आखिर क्या इस सरकार को भी किसी चीज का फायदा था? ये तमाम सवाल पूरी तरीके से इकट्ठा हो रहे हैं जब से परमबीर सिंह ने खुलासे पे खुलासे करना शुरू किया है।